हाय फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैं सुहानी फिर से हाजिर हूँ। आज मैं आपको सिखाऊंगी कुछ मीठा बनाना। जी हाँ आ, मीठा क्योंकि दिवाली आ रही है और दिवाली के लिए कुछ ऐसी रेसिपीज़ जिसे हमें गैस जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत इजी क्विक और बच्चों को बहुत पसंद आती है स्पेशली ये मिठाइयाँ जिसमें हम वाइट शुगर का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो चलिए झटपट से देख लेते हैं हमारी tasty yummy and Diwali special मिठाइयाँ। चलिए।
चलिए तो Coconut laddoo के लिए हमें चाहिए एक कप डेसिकेटेड Coconut या Coconut powder, क्वार्टर कप हमें चाहिए यानी one four cup condensed milk और साथ ही हाफ कप हमें चाहिए milk powder, एक टेबल स्पून के करीब हमें desi ghee चाहिए और फूड कलर जो कि कम्प्लीटली optional है आप उसमें डाल सकते हैं। मैंने orange red color लिया है। चलिए अब हम एक बाउल में मिक्स करते हैं डेसिकेटेड Coconut, milk powder. देखिए ये लड्डू बहुत ही यमी बनते हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं और गैस जलाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है इसमें। तो इसमें pinch of orange red colour हमने डाला है। अब हम इसमें मिलाएंगे desi ghee। आप इसकी जगह पर कोई दूसरा ऑयल यूज़ कर सकती हैं, बट जब हम मिठाई बनाते हैं तो कोशिश करिए कि उसमें desi ghee का यूज़ करें, मिठाई और ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। और अब हम इसमें मिलाएंगे condensed milk. Condensed milk की जगह पर आप इसमें पिसी हुई शक्कर भी डाल सकते हैं या शक्कर का बूरा भी डाल सकते हैं। यकीन मानिए ये मिठाई बहुत टेस्टी बनती है, बच्चों को बहुत पसंद आती है और दिवाली पर तो खासकर Coconut वाली मिठाइयाँ तो वैसे ही सब पसंद करते हैं। तो अब हम इसे थोड़ा सा स्पून से मिला रहे हैं, अब हम हाथ से मिला मिलाएंगे इसे और एक तरह से डो बना देंगे। देखिए ये लड्डू अपने आप में बन रहे हैं, तो मतलब कि हमारे ऑलमोस्ट लड्डू तैयार हैं। जी हाँ, आप इसे गोल गोल शेप दे दीजिए लड्डुओं का, आप चाहें तो पेड़े का शेप भी दे सकते हैं और लड्डू ये आपके ऊपर है। देखिए कैसे कलर इसका खिल रहा है। चलिए मैं फास्ट फास्ट में आपको दिखा देती हूँ कि लड्डू तैयार हैं प्लेट में और अब हम इसे सर्व करेंगे। गार्निशिंग के लिए आप इसके ऊपर थोड़ा सा केसर, पिस्ता या बादाम जो आपको मन करे आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो गाइस देखिए कितना जल्दी ये लड्डू बनके तैयार है, क्विक इजी, कोई गैस जलाने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ी और वर्किंग वुमेंस के लिए तो स्पेशली बहुत अच्छी मिठाई है, बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। और हम इसे फ्रिज में अगर रखें तो एक हफ्ते के अंदर हम इसे खा सकते हैं। तो देखिए कैसे इस मिठाई की रंगत निखर के आती है और कलर डालने के बाद, और ये देखिए अंदर से कितनी डिलीशियस लग रही है।
तो चलिए एक प्लेट के करीब Oreo पेड़े बनाने के लिए मैं लेती हूँ दो ये छोटे वाले Oreo biscuit के पैकेट्स। इसके साथ ही मैंने लिए हैं सात बिस्किट मैरी के। Marie Biscuits के देखिए मैंने ये वाला पैकेट यूज़ किया है। आप इसमें से किसी भी तरह की जो भी फ्लेवर या वैरायटी आती है इसमें। और उसके साथ मैंने cashew नट्स जो कि थोड़े से गार्निशिंग के लिए सेसमी सीड्स यानी कि safed til एक टेबलस्पून के करीब। और इसके साथ हमें थोड़ा सा दूध चाहिए, वो भी उसको डो बनाने के लिए। तो इसलिए दूध हम मान लीजिए कि हाँ क्वार्टर कप के यानी वन फोर कप के करीब आप अपने पास रखिएगा। तो चलिए अब हम बिस्किट्स को पीस लेते हैं और थोड़ा सा हल्का दरदरा रखिएगा इसे, क्योंकि जब हम इस पेड़े को खाते हैं तो इसमें क्रंचीनेस बहुत प्यारी लगती लगती है। तो इसमें तिल मिला लेते हैं। देखिए वैसे Oreo बिस्किट्स के भी बनाए जा सकते हैं, पर वो थोड़े से ब्लैकिश कलर के बनते हैं और दिखने में इतने सुंदर नहीं लगते हैं। ये तिल मिलाने के बाद और थोड़े Marie Biscuit मिलाने के बाद इनकी रंगत बहुत अच्छी लगती है। चलिए अब दूध इसमें अपने हिसाब से थोड़ा सा डालते जाइए। करीब टू टेबल स्पून इसमें दूध डलता ही है। देखिए अब हाथों में थोड़ा सा घी लगा लीजिए और फिर इसे हाथों से डो बना लीजिए। ये देखिए हमारा डो बनकर तैयार है और इसमें हल्का जो वाइट कलर की रंगत दिख रही है, थोड़ी ब्राउनिश, तो वो Marie Biscuits की है और तिल की है। तो ये लड्डू खाने में भी उतने टेस्टी होते हैं जितने ये दिखने में भी बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। तो चलिए थोड़ा सा घी लगा लेते हैं फिर से हम हाथों में और इसे पेड़े का शक्ल दे देते हैं। देखिए अब हम इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए लगा लेते हैं cashew. आप इसमें बादाम भी लगा सकते हैं, पिस्ते भी लगा सकते हैं। गार्निशिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, बट ब्लैक के साथ वाइट कलर का कॉम्बिनेशन अच्छा लगता है, इसीलिए मैंने इसमें काजू लगाए हैं। देखिए ये क्विक इस दो पैकेट से बनकर ये एक प्लेट तैयार है। Thank you so much for watching my channel and happy Diwali to all of you. अगर आप इसे पसंद कर रहे हैं तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।